बच्चो आज मैं आपको खेल खेल में भाग की प्रिक्लिया से अवगर करता हूँ बच्चो यह आप देख रहे हैं एक प्रिक्लिया को भाग को अर्थ होता है बच्चो चीजों को डिवाइट करना बाट देना भाग कर देना उसके आज मैं इस इलम की सहायता से भाग प्रिक्लिया को बहुत ही सरल तरीके से आपको समझाती हैं मान लीजिए मेरे पास कुछ वस्तुएं हैं 12 वस्तुएं ठीक मैंने यहाँ पे यह 12 स्टिक्स ले रखी हैं अर्था हमें 12 चीजों को कुछ लोगों में बाटना है मान लिया मैंने इन 12 चीजों को मुझे 6 लोगों में बाटना है यह 12 स्टिक्स है और यह मैं 6 बच्चों में बराबर बराबर विभाजित करना चाहती हूं तो हमारा प्रेश्ण बच्चों बन गया कि 12 जो संख्या है उसे हमें 6 लोगों में बिभाजित करना है अर्थाथ 12 को 6 से बिभाजित करना है अब जिस संख्या को हम विभाजित कर रहे हैं किस संख्या को बच्चों विभाजित कर रहे हैं बारा को अर्थात हमारा ये भाज हो गया तो भाज संख्या हमारी क्या हो गई बारा और जितनी जगा हम बस्तूओं को बाट रहे होते हैं कितनी जगा हम बस्तूओं को ना है 6 से अर्था 12 चीजों को 6 जगा बाटना है ये मैंने 12 स्टिक्स ली एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा अब इन 12 स्टिक्स को मुझे 6 बच्चों में मांगी जी कब जो हैं वो 6 बच्चों के हैं मैं इन में से 6 कप जो हैं वो चूस करूँगी एक दो तीन चार पांच छे सबसे पहले हम इन 12 स्टिक्स को पहले एक एक करके 6 कप में दिवाइड करेंगे बाटेंगे एक दो तीन चार पांच छे अब जो मेरे पास ये स्टिक्स बच्ची है इनको हम फिर से ही एक एक करके बराबर बराबर डिस्टिब्यूट करेंगे बाटेंगे एक इसको और दी मैंने दो तीन चार पांच छे तो देखा बच्चों आपने मेरे पास 12 स्टिक्स थी 12 स्टिक्स को जब मैंने 6 कप में बराबर बराबर बाटा तो प्रते कप में कितने कितने स्टिक आई बच्चों दो दो इस्टिक्स अर्था जब मैंने 12 चीजों को 6 जगा बराबर डिप्रिवाइड किया बराबर विभाजित किया तो प्रते को कितने कितने स्टिक्स मिली दो दो स्टीक अर्थाथ जब हमने बारा और को छेसे भाग किया तो हमारा भागफन कितना हो गया किया हमारे पास कुछ बचा कुछ भी नहीं बचा अर्थाथ हमारा 6 method क्या हो गया जीरो तो देखा बच्चों भाग की प्रक्रिया कितनी आसान हो ती भाग का अर्थ होता है चीजों को बराबर बराबर बारना इस तरीके से आपके कोई भी सवाल जो है उसको इस बिद से हम हल पर सकते हैं थैंक यू